दोस्तों अभी HDFC बैंक के फास सेंग चल रहा है कि अभी नहीं तो कभी नहीं, कहने का मतलब यह है कि अभी बहुत ही ज्यादा मत्रा में क्रेडिट कार्ड इसू हो रहे हैं, और गईग HDFC बैंक यहां पे instant क्रेडिट कार्ड प्रवाइड कर दे रहा है, सबसे पहले गईग आ आप लाइप पूरूप के तोर पे डिफ्ली पे देख सकते हैं, पाच दिन पहले मैंने इस क्रेडिट कार्ड को कम्प्लेट अप्लाई किया था, यहां पे सेम डेज में मुझे instant क्रेडिट कार्ड जनरेट करकी मेरे इमेल पे कम्प्लेट भेज दिया गया है, और गईग मे SDFC बेंक की क्रेडिट कार्ड को Live-just by-just apply करकी दिखाने वले हैं, क्योंकि गई EDFC बेंक की क्रेडिट कार्ड को तो तो बहुत सारे लोग apply करते हैं, लेकिन apply करते ताइन कुछ चूटी-चूटी गलतिया कर देते हैं, जिनके कारण से उनकी application reject जाती है, और बेचारे को credit card नह है एक प्रूफ हो जाएगा क्यों कि यहां पर हम चार-चर क्रेडिट कार्ड की एक्स्प्रियंस की बेसिस पर आपको वताऊँगा तो चलिए गए वीडियो इस्टार्ट करते हैं और हम सिक लेते हैं कि क्रेडिट कार्ड हमें कैसे मिलेगा तो फाइनली दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिस्टन में हमने आपको कार्ड अपलाई की लिंक और लेटी दे रखा है आपको फिलिंग के उपर जैसे ही क्लिक करेंगी डिरेक्ली आप जो है इनकी ऑफिस्यल पेज पेदेंगी जहां से यहां पे आनिक बाद फाइनल गी यहां पे आप देशक्ते हैं आपको अपने कंप्लेट मुबाइल नंबर फिल करनी है इसके निचे यहां पे आपकी पिन कार्ड की नंबर जो भी है यहां पे आप अपनी कंप्लेट पिन कार्ड की नंबर फिल करेंगी तो दिखिए दोस् इसे दूसरे मोबाइल नमबर को फिल करता हूँ, इसके नीचे यहाँ पे हम अपने complete pin card की नमबर फिल करते हैं, और गई यहाँ पे get OTP वाले button पे click करते हैं, आप दखी गई जिसे ही आप get OTP वाले button पे click करेंगे, आपने जो भी मोबाइल नमबर फिल किया है, उस मोबाइल के लिए OTP pin sent की जाते हैं, HNPC bank की तरफ से, उस OTP को final gauge आप इस box में complete फिल करेंगी, OTP फिल करने के बाद यहाँ पे आपको एक view the best card की अफ़र मिलेगी, final gauge आप इसके उपर complete क्लिक कर देंगे, ठीए दोस्तों यहाँ पे आपकी OTP को complete verify किया ज़रा है, ओके, अब चलिए द account HNPC bank में नहीं है, तो उस condition में आपसे आपकी father's की name, आपकी mother's की name, आपकी area, आपकी city, आपकी locality, यहाँ पे पिन कोडे कोडे कापी सारे चीज़े पुशे जाएंगी आपसे, final gauge आप अपनी details को फिल करकी, जैसे ही best the card वाले अफ़र पे click करेंगे, यहाँ पे आपके सामन जो है bank credit card offer कर दे रही है, यहाँ पे गई हमीं दो credit card bank offer कर रही है, पहला है यहाँ पे HDFC bank की money back plus credit card, और दुफरा है यहाँ पे HDFC bank की freedom credit card, गई हमीं दोनो credit card में से किसी भी एक credit card को बहुत ही आफानी से ले सकते हैं, गई यहाँ पे फिलाल हम जो है HDFC bank की money back credit card की बारे में ब क्रिध्ट करें गया नहीं ार्या की यहां पर इस कार्ड के उपर किरें तो ञागे सब्सक्राइब करने dedikan वे कुरें टो गारी सब्सक्राइब उस्टीन सब्सक्राइब याफिर आपको यहाँ पर 500 रुपिया चार्जिस के रुपी पे करने होती है जिस कार्ड की benefit की बारे में बात करो तो यहाँ पर 10X तक की reward points आपको दिखने को मिलाता है और यहाँ पे आप जो है Amazon, Big Basket, यहाँ पे Flip Card, Reliance, यहाँ पे आप जो है Smart, Super Customer या फिर स्वेगी की उपर S20 करते हैं तो यहाँ पे आपको 10X reward points की facility मिल जाती है और यहाँ पे 5 extra की reward points आपको EMIP comfort करने पे किसी भी product को दिया जाएगा और यहाँ पे परतिक 1.500 रुपिया spend करने पे आपको जो है 2 reward points की facility मिलती है यहाँ इस card की और details में benefit लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप more benefit वाले upfront पे click करेंगी यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको complete यहाँ पे special offer की भी बारिम बता गया है तो final case आप इस card की details में benefit ले सकते हैं अब देखीगी फिलाल यहाँ पे हम इस card को complete फ्लेक्टर लिए हैं और यहाँ पे हम एक term and condition की box के उपर हम complete यहाँ पे tick करेंगी और tick करकी यहाँ पे get this card की offer मिलेगी final case हम इसके उपर complete क्लिक कर देंगी अब देखी गई यहाँ पे मेरी account जो है HDPC bank में है तो यहाँ पे मेरी copy for details जो है automatic fill हो चुकी है जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी print card की number यहाँ पे मेरी email id और यहाँ पे मेरी जो भी address है यहाँ पे मेरी complete delivery address आपको दिखने को मिल जा रहा है यहाँ पे साथ तोर पे आप देख सकते हैं mention किया गया है कि delivery address as per your bank account यहाँ आपकी bank account में जो भी address आपने दिया है यहाँ पे आपको complete देखने को मिल जा रहा है अगर आपको इसी address पे आपको उपनी card को deliver करानी है तो यहाँ पे जो है already yes वाली button पे फ्लक्ट है अगर आपको इस address पे आपको अपनी card को deliver नहीं कराना है तो यहाँ पे फाइनलगी आप नुवाल अपफन पे complete क्लिक करेंगी और यहाँ पे निची आप जिस भी address पे आप अपनी card को deliver करना चाहते हैं उस address को complete फिल करेंगी दोस्तों हम जो है इसी address पे अपनी card को deliver करना चाहते हैं तो य देखिए कि यहां पर आपको अपनी CT फिलेक्टरने के लिए बोला जारा है, यहां पर फाइनलगी आप CT के उपर किली करेंगी, और यहां से आप अपनी complete CT फिलेक्टरने के लिए, इसके नीचे यहां पर आप से आपकी employment टाइप उश जा रही हैं, फाइनलगी आप इसके आपकी company की name पुशी जा रही है, आपकी company की जो भी name है, आप इस box में complete फिल करेंगी, यहां पर आपसे decision पुशी जा रही है, आप उस company पर की spot पे है, फाइनलगी उसे complete फिल करेंगी, यहां पर आपसे work email ID मांगी जा रही है, यहां कि आपकी company की email ID मांगी जा रही है, यहां पे आप उसे complete फील करेंगी, देखीगी यहाँ पे यहाँ पर यह चीज आप को ध्यान देनी है कि यहाँ पर आप जिस भी company की name फील करेंगे जैसे बाणके चलीगी कि मैं यहाँ पर आपको फील करके ही live दिखाता हूं जैसे बाण complete क्लिक करेंगी और यहां पे आप जिस भी company में काम करते हैं उस company की complete name यहां पे आप फिल कर देंगे तो फाइनल की यहां पे आप दिख सकते हैं मेरी स्वारे details यहां पे complete फिल हो चुकी है और यहां पे में complete complete determine condition की box मिलेगी फाइनल की हम जो है इसके उपर complete क्लिक करेंगी और फाइनल की यहां पे हमें submit and verify वाले बटन पर complete क्लिक कर देना है ओकी अब देखेंगे यहां पे आपको अपनी complete account की verify करनी है कि हाँ आपकी account जो है HDFC bank में है तो गई इसके लिए आपको यहां पे complete दो अपफ कर सकते हैं फाइनल की यहां पे हम जो है पॉली वाले अप्फन को complete अड़ते हैं debit card यानि ATM कार्ट को अब देखेंगे यहां पे आपकी ATM कार्ट की लास्ट वाली 48 मही जरी है उसे complete यहां पे फिल करेंगी आपकी ATM कार्ट की उपर यहां पे expiring date रहेगा फाइनल की उस expiring date को आप यहां पे complete selected गी और यहां पे आपकी ATM कार्ट की जो भी पीन है final गीज उस पीन को यहां पे फिल करेंगी इसके बद गईज यहां पे आपको एक तर्वेंट कंडिशन की box मिलेगी final गीज आप इस box के उपर complete टी करेंगी और यहां पे verify कार्ट वाले अप्फन पे complete किली क कर देंगे अब देखी गई finally यहां पे आपको साप सब्दों में बताय गया है कि आपकी जो भी application है यहां पे complete successful submit हो चुका है और इसके नीचे यहां पे आपकी जो भी application नंबर है final यहां पे आपको पनी complete application नंबर देखने को मिल जा रहा है और इसके नीचे यहां पे आप द कि कुछ दिर बाद यहां पर मेरे Gmail पर कार्ट जनरेट होकर की आ गया है चलिए यहां पर देखते हैं कि mail में क्या क्या आया हुआ है तो देखी दुस्तों यह रहा मेरा extend virtual credit card जो कि मेरे email पे complete आया हुआ है यहां पे शाब सब्सक्राइब बताया गया है कि your kedpc bank extend credit card is here और यहां पे आप देख सेकते हैं मेरे credit card की limit जो है जो है यहां पे करेंगी नाव नौर वाले अफण पर कम्पेरिट करेंगी ओंकी देखी की यहां पर करेंगी क्रेंगी और देखेंगी यहां पर कम्प्रेट करेंगी अप से verify करेंगी यहाँ पर में keep check code दिखने को मिल रहा है इस keep check code को हम जो है same to same इस box में complete फिल करेंगी इसके बद यहाँ पर में continue की button मिलेगी यहाँ पर हम continue वाले button पर click कर देंगे अब देखीगी हमारी जो भी mobile नंबर है फारन लेगी तो उस mobile नंबर पर verification के लिए एक OTP प्रिंट की जाती है उस OTP को हम इस box में complete फिल करेंगी और फिर यहाँ पर continue वाले button पर click कर देंगे ओके यहाँ पर हमारी जो भी credit card है यहाँ पर हमें complete देखने को मिल जा रहा है यहाँ पर गईज मेरी card की नंबर यहाँ पर मेरी expiry date यहाँ फारे चीज़े complete मुझे ना चाहते हैं तो यहाँ पर हम सो CBB नंबर वाले अपफन पर complete क्लिक करेंगी तो final यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी card की जो भी CBB नंबर है यहाँ पर complete हमें देखने को मिल जा रहा है आप देखेगी इस card की हमें कुछ control setting को set करना होगा यानि ओन लाइन transaction एको यहाँ पर Chrome browser application को open करते हैं और यहाँ पर हम जो है my card लिकर की जैसे ही first करेंगी यहाँ पर आपके सामने कुछ इसक्राट से interface open होती है यहाँ पर आप जो है my card वाले अपफन पर complete क्लिक करेंगी और देखेगी यहाँ पर आपको उताय जारा है कि यहाँ पर आपकी जो भी रेश्टेट mobile number है final लिकी जाप इस box में complete फिल करेंगी और यहाँ पर git otp वाले बटन पर क्लिक कर देंगी देखेगी जाप अपनी mobile नमबर को otp की फाथ complete फिरिफाई कर लेंगी उसके बाद जाई आपकी card की last की 48 मागी देगी final लिकी उसे complete फिल करेंगी यहाँ पर आप अपनी card को add करे है